यह transformer पूरी तरह से ON हो रहा है जब यह ON होगा तभी output निकलेगा और इधर से जो निकलता है voltage इधर से जो निकलता हो वो DC होकर इधर बैटरी में चुड़ता है पर यहां से जो निकलता है वो 12 volt रीले के लिए जाता है तो अगर transformer कमजोर तरह के से ON होगा तो यह क्या होगा कि 12V कम रहेगा हलो बेंस वेल्कम टू संजाई एलेक्रोन सिंजर और आज एक्जूम चार्जर में क्या फाल्ट है अभी जो लाए हैं उनको भी नहीं पता और इसे अभी हम करेंगे ठीक जो भी फाल्ट है बीना फाल्ट के तो आया नहीं है एपने कवा बीने इस दो पर बना लेकिन आज आज आ जो मैं आपको लेकर चल रहा है ठिक करने के लिए दिखा रहा हूँ सिंग्हतार्य को बैटरी ओन किया अगर करने के बाद क्या देखना है बताब क्या देखें तो बैटरी ओन किया क्या देखना है तो हम इसे निगेटिव में लगा दें यह देखें यह 10V है और यह 12V है 10V जो है यह IC के लिए जाता है जो यहां पर 78.05 लगा हुआ है उससे 5V आउट होके इस IC को देता है तो हम यहां 5V भी चेक कर लेते हैं यह 5V भी आ रहा है और है ना 4.7 है मतलब वह 4.9 नहीं नहीं पांच वोल्ट है तो यह IC में वोल्टेज जा रहा है बात करता है 12V जो है 25 पर जाता है 15 नंबर और 13 नंबर यह दोनों पर जाता है और 12V दस वोल्ट का कोई फाल्ट नहीं है कि आए अचाओ आप मोस्यों खेक कर लेते हैं मॉस्पेट में क्या खिरा भी है मॉस्पेट यह तरफ तो सही ढिखा रहा है गेंट लीट रहा है और दें तो गेट यह भी सही है нужно Grain to source bolts and range to gate thinship checking हिसाफ से बिल्कुल जही है ac आ रहा है यहां कि दूसरे तरफ AC की दाख – बज़ रही है और दोनों कैपसिटर पे desperation कई मतलब बिल्कुल जही है अब इसे चला के देख सकते है तो चला के देख सकते हैं मतलब हमने County में छेक-कड लिया यह धायोट को चेक कर लिया, सीख है, मॉस्टिट को चेक कर लिया, ठीक है, और आउटपुट में जो बारव वोल दसवल बनता है, वो भी सही है, icb पहुच भी रहा है यह जो सोल्डिंग किया हूँ यह सोल्डिंग नहीं है यह मैंने भी बताने के लिए कि कैसे करना है इस कारण से लगा हूँ मतलब से मिल्म यह कुछ किया नहीं हो अब इससे चालू क्रते है यह है सिरीज लगा दिया इना अभी यहां पर एसी कितार और यह बैटरी फी के चालू भी उगह सूद्ध है लेकिन चालू अस्टार्टिंग लिया फिर हालका डाउन होगे मतलब जो फिरीज बती जलनी चाहे है थी थोड़ी से तेज जलनी चाहिए थी वह थोड़ी कम जलनी चलो मैं अब डायरेक कर लेता हूं अब डायरेक कर दिया है अब अब डायरेक यह पंखा चलेगा यह यह देखे और शीरीज की बत्ती जो है पंखा तो चल रहा है लेकिन एमपेर नहीं उठा रहा है जब कि यह पंखा चल रहा है और यह पत्ती जल लिए आट पूट आठ पूट इसलिए तो यह देखे हम निगादी आउट पूट में कितना भूल बन रहा है यह देखें यह है 50 वोल्ट और यह प्रश्पर मतलब यह रीले ओन हो चुका है और आउट्पुट में इसके में देख रहें 12 वोल्ट निकल रहा है सर्फ दर्शै ऐसे भी सिरी सी बात है यह ट्रास्फरमर पूरी तरह से अन हो रहा है जब यह ओन होगा तभी आउट्पुट निकलेगा और इधर से जो निकलता हों PC हो कर इधर बैटरी में जुड़ता है पर यहां से जो निकलता है वह 12 वोल्ट रिले के लिए जाता है तो अ タres पराइब पूरिधा तरह सवन हो रहा है तभी 5 यहां पर फिर फिर भी भोल्ट नहीं है और यह 50 वोल्ट है जो बेठरी के दिखा रहा हो मतलब यहां पर हम cutting करेंगे न तो क्या होगा कि इधर का 6 वोल्ट होगा करेंगे उर यो SUR यह डाउन कर दे रहा है, तो इसमें 100% है कि यह डायोट खराब है, ठीक है, अगर यह इधर का फाल्ट होता, तो यहाँ पे 12V नहीं होता, कम होता है, यह खराब है, चलो हम उसको देख लेते हैं, खराब है कि नहीं है, ठीक है, यह जो है, अभी यह जो डायोट है, अभी यह आपको यह लाइन काड़ दिया, क्योंकि इसे हमें रिपेर निकरना है, अभी हम उसे बता देंगे, खुद कर लेगा हो, यह देखे डायोट ठीक है, यह ठीक है, लेकिन यह डायोट बिल्कुल ओपेन है, तो इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ, कि इधर का जो वोल्टेज न आपको हम देखते हैं, पहले करके देखते हैं, तो इक डायोट निकलो, निकलो, निकलो एक डायोट रिल्ले आउन होगा ना, यह 12 बोल्ट जो है, ट्रसफर्मर से तो निकली रहा सही से, यह इसलिए भूम के यहां पर आज रहा है, जबकि तुमने यह डायोट निकाल चु देखो, यह मैंने हमने लगाया, उपर से एक, एक तो सही था, और जो मैंने कटिंग किया था, जो कटिंग किया था, वो जोड दिया, अब यह लगाने के बाद, इसमें सिरीज में लगा रहा हूँ, देखे, इसके सिरीज की बत्ती तेज हो जाएगा, इसके सिरीज में लिए, तो अब इससे डायरेक्ट लगाएंगे, एक सकेंड के लिए, क्योंकि यह खुला है, इंपर दिखाऊँगा, आपको इसके सिरीज में बंद करूँगा, मैं इस पर हाथ भी रख रहा हूँ कि ज्यादा वो तो पहले बंद करना होगा, डायरेक्ट लगा दिया हूँ, यह दिखिए, इम पर चल रहा हूँ, जा रहा न, बढ़ रहा है, अभी मैं यहाँ पर हाथ रखा हूँ, कुछ दिक्क्कत नहीं दी, लेकिन यह आपको हाथ रख रखे चलाना है, अगर खुले खुले में चलाना हो, तो इस तरह से यह बिल्कुल ओके हो चुगा देखिए जिसका चार्जर था पहले उटके बंद किया ठीक है तो दोस्तों इसी तरह से का रिपेरिंग आपको सिखना है तो 100% सिखने करणते हैं आप आए हमारे इंसूट में इसी तरह से एलिट टीवी इंवर्टर बिल्डिंग मसीन या इई रिक्सा मोटर कंट्रोलर चार्जर किसी भी तरह का रिपेरिंग हो 100% रिपेरिंग करके दिखाते हैं यह प्रिक्टिकल चल रहा है यह दुकान नहीं है ऐसा नहीं कि मैं दुकान पर रिपेर कर रहा हूं यह जो गाओं से लेकर आये चार्जर उस पर रिपेरिंग है यह चोटी चोटी बात जो है कई बार क्या होता है समय में नहीं आती लेकिन बड़ी बात नहीं है यह सब रिपेरिंग बिल्कुल ओके होती है और यह मैं जाए आपको यह शिरफ यह डायोड लगा है अब मेरा काम ह है यह रिपेर हो चुगा है यह खुद बावजी करेंगी तो इस तरह से आप आए यह किसी कंपोनेंस को खरीदना हो जैसे यह मैं नहीं बेचावी है ना हमसे लिए तीस सा यह डायोड तीस सा डायोड हो या संतालेशन साट मोस्पेट हो जो गुब तरीके से नंबर मिटा क बेच रहा है वो भी संतालेशन साट ही है दूसरा नंबर नहीं है आप कहीं यह सुच रहे हैं कि दूसरा नंबर मिटा हुआ नंबर ले तो ज्यादा अच्छा है ऐसा कुछ नहीं है जो संतालेशन साट में देता हूँ वही नंबर किसाई किया हुए मैं भी किसाई करके बो झाल झाल